प्रवासी मजदूरों में ही एक कोड़े के धेर में लगी आग के कारण हुई है गनिमत ये रही कि दिन का समय होने के कारण सभी मजदूर अपने बच्चों और परीजिनों के साथ खेतों में मजदूरी करने के लिए गए थे जिस कारण सभी की जान सुरक्षित है आग जनी से लगभग 2 लाग रुपई का नुकसान हो गया है ग्रामिनों ने कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया इस आग की घटना की सूचना मिलते ही हलका विधायक जस्वेर सिंग राजा ने घटना स्थलका दौरा कर स्थिती का जायजा लिया साथ सिकाल जी आज जैसी इते नर्याडा पिंचे आया है तंडेयाल के लास्ट पिंचे आया उड मोड़ा इते अज चुगियानों आगल आगे शी आले पता नी चलेया कारण दाव डपार्टमेंट पुलिस बार्टमेंट भी आगया राइट वे ता मैमी नाल देपेंड़ जल्दी आगया ता डीसी साब ना भी गल हो गई है एस डीम साब भी गल हो गई है बाकी पार्टी देते आंचे भी लिया आता सीम साब तो भी मैसेज अचा और देख एंटे तक कर उपड़ जाना मैं मैसेज आगता है ता जो भी इना दी सरकार वलों बंदी सूलत होई भी पैल देदा आफ्ते इना भी हल्प कीती जाओगी बाकी पार्टी सारी इना दुना लिया और कोई इदा दी दिखत ने और शाम तक कर कोश ना कोश डीसी साब ना होने का लोगी होगी सुवंदत अधकारी पेंज रहा जो भी इना दर नकसान होया उदी प्रवाई जिरूत दिवे हिमाचल टीवी के लिए होश यारपुर से पंकच कुमार करिफो प्रतीशत से ज्यादा की व्रधी हो चुकी है इसलिए ओवर स्पीडिंग ना करें रोट सेफटी सेल परिवाहन विभाग हिमाचल प्रदेश द्वारा जनहित में